इस पावन धरती पे मैं दो साल से हूँ। रोहतास के यहाँ हर पर्व बहुत सौहार्द और शांतिपूर्वक मनाया जा रहा है। आज दशहरा के इस पावन महापर्व पर असत्यता पर सत्य की जीत और के अवसर पर मैं कहना चाहूँगा, सभी लोग सुखद शांति से सब मिलजुल के सौहार्द से मनाएँ। और सभी को मैं सबको बधाई देना चाहता हूँ कि यहाँ के लोग अपने मिलजुल के हिंदू, मुस्लिम सभी भाई बंधु जिस तरह के त्यौहार मनाते हुए चले आए हैं, इस साल भी इसी तरह शांति से मिलजुल करके सौहार्दपूर्ण वातावरण में इस अवसर, इस महापर्व को मनाएँ। इस
आपकी आपकी जिम्मेवारी और ड्यूटी की अगर हम बात करें, कितना अभी टफ है और कितना आप लोग को हार्डवर्क करना पड़ रहा है?
जी। अभी तो पुलिस प्रशासन को ज़्यादा वर्क करना पड़ रहा है, हार्ड वर्क करता है। उनके साथ मैं एज ए मजिस्ट्रेट 24 घंटे में सोचिए 16 घंटे, 15 घंटे, 17 घंटे तक हम लोग वर्क कर रहे हैं ताकि किसी प्रकार की सौहार्दपूर्ण वातावरण को कोई कोई बाहर के तत्व अवांछनीय रूप से इसको नष्ट न करें, ताकि मिलजुल के सभी लोग अपने त्यौहार को बनाएँ और शांतिपूर्वक हमारा रोहतास पूरे देश में, पूरे राज्य में अच्छा नाम रोशन करे।
अ, रोहतास आपको कैसा लगता है? खास करके यहाँ के नेचर की बात करें और यहाँ के लोगों की बात करें तो आप उनसे कैसे जुड़ पाते हैं?
देखिए, यहाँ का वातावरण मैं पहले दिन आया था, इतना शुद्ध, इतना अच्छा है कि यहाँ के लोग भी उसी से जुड़े हुए हैं। उस वातावरण से भी मन के इतने शांत हैं। बस कुछ अवांछनीय बाहर के तत्व लोग कुछ जो हर जगह जैसे नदी में एक मगर मछली गंदी आती है तो कोशिश करती है कि और को तैयार करे। इसी तरह यहाँ के एक बाहर के असामाजिक तत्वों के कारण यहाँ पर वातावरण खराब होने की कोशिश की जाती है, लेकिन यहाँ के लोग इतने अच्छे हैं, इतने शांत हैं कि आपस में मिलजुल के इस वातावरण को शांत कर दिए और करते रहे हैं, करते रहेंगे भी।
आज अ, कई जगहों पे अ, रावण दहन भी है, कल मूर्ति विसर्जन है।
जी जी।
मूर्ति विसर्जन अ, कमेटी, दुर्गा पूजा कमेटी या फिर रावण दहन पे होने वाले एकत्रित लोगों के लिए क्या मैसेज होगा आपके लिए?
मैसेज ये रहेगा कि सब लोग, महिलाएँ भी रहती हैं इस जुलूस में, महिलाएँ भी इस रावण दहन में देखने आती हैं, पुरुष भी रहते हैं, बच्चे रहते हैं, बूढ़े रहते हैं, भी रहते हैं। मैं ये कहना चाहूँगा सब लोग सौहार्दपूर्ण, शांतिपूर्वक एक दूसरे को देखें और एक दूसरे से प्रेम व्यवहार से ही रहें और जाने आने का रास्ता होता है उसमें किसी प्रकार का माहौल खराब करने की कोशिश ना करें। और।
ध्यान रखना है, अच्छे से अपने परिवार के साथ एंजॉय करें और <clears throat> बाकी प्रशासन जो है चौकन्ना है अपने तरफ से। हम लोग पूरी तरह गश्ती कर रहे हैं लगातार रात में भी। कल भी नौमी को शाम में त्यौहार था, लोग घूमने आ रहे थे पंडाल में, तो हम लोग भी लगातार चौकन्ने थे, चौकस थे ताकि किसी भी तरह को किसी भी असुविधा ना झेलनी पड़े। तो इसी तरह सभी प्रशासन तथा और <clears throat> जितने भी हमारे नागरिक हैं रोहतास के सभी खुशीपूर्वक इस त्यौहार का आनंद लें और एंजॉय करें फैमिली के साथ।
रोहतास कैसा लगता है और रोहतास के लोग आपको कैसे लगते हैं? पर्सनली अगर हम यहाँ के नेचर की बात करें या लोगों के स्वभाव की बात करें तो।
रोहतास जब मैं शुरू शुरू आया था यहाँ पे, जब मेरी फर्स्ट फर्स्ट पोस्टिंग हुई थी, तो मुझे बहुत जानकारी नहीं थी यहाँ के बारे में, लेकिन जब धीरे-धीरे ही मुझे कुछ ही समय में यह महसूस हुआ कि बहुत ही शांत विनम्र स्वभाव के लोग यहाँ पे रहते हैं और सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पे जो हमें देखने को मिली, यहाँ का जो अपना सांप्रदायिक जो लोगों के बीच में सौहार्द है। क्योंकि यहाँ पे अगर देखा जाए तो कम्युनिटी अच्छे बैलेंस में यहाँ पे हैं और इसके बावजूद भी उनके बीच में जो आपसी सामंजस्य है, हर पर्व त्योहार को लेकर मैंने देखा है, खासकर पिछले जो रामनवमी का भी त्यौहार निकला, उसमें ज़्यादातर प्रशासन के लोग, अधिकारी जितने थे सभी एमएलसी के चुनाव में थे, लेकिन उसके बावजूद भी ये रोहतास वासियों का एक मतलब उपलब्धि है कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने बेसिस पर ही जो है उस पूरे त्यौहार को बहुत ही अच्छे शांतिपूर्ण ढंग से निकाल लिया, जिसमें हम लोग को मतलब कुछ करना भी नहीं पड़ा। क्योंकि हम लोग एमएलसी के चुनाव में व्यस्त थे, हम लोग को गया जाकर सारा वहाँ पे बैलेट पेपर जमा करना था। तो ये एक मिसाल है, मैं एक उदाहरण के रूप में पेश कर रहा हूँ कि काफ़ी सुलझे हुए लोग हैं यहाँ पे, आपसी सौहार्द के साथ किसी भी पर्व को, किसी भी तरह की परेशानियों को झेलने के लिए तैयार हैं ये लोग।
सर आज फेस्टिवल है, एज ए अधिकारी आज आप लोग ड्यूटी में हैं चौक चौराहों पे। आज के दिन सारे लोग अपने घर में फैमिली और फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं, आप लोग कितना अपने घर को मिस कर पाते हैं आज?
देखिए, हम लोग चूँकि जब से प्रशासन में आए थे, जब पहली बार जॉब लगी थी, जब पता चला था कि ये पोस्ट मिला है राजस्व अधिकारी का, तो राजस्व अधिकारी, अंचल अधिकारी प्रखंड लेवल पे जो जितना भी विधि व्यवस्था का कार्य है वो जिम्मेदारी होती है हम लोगों के ऊपर।
जिम्मेदारी
तो ऐसे में इस तरीके से हम लोग भूल ही जाते हैं कि मतलब हम लोगों को अपने तरफ से कोई पर्व त्योहार और घर परिवार को देखना है, लेकिन चूंकि बैलेंस है, चीज़ों को बैलेंस।
घर परिवार भी हाँ।